हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका फ्रेंड सर्वेश राजपूत एक बार फिर से आ गया आपके साथ कुछ नया शेयर करने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप गार्डनिंग पसंद करते हैं तो अपने गार्डन को एक अलग लेवल पे ले जाने के लिए आपको अपने गार्डन के कलेक्शन में water lilies को भी जरूर ऐड करना चाहिए, क्योंकि ये प्लांट थोड़ा सा आपके गार्डन गार्डन को एक अलग सा लुक देते हैं। नॉर्मल प्लांट तो सभी ग्रो करते हैं, लेकिन water lilies अगर आपके गार्डन में होती है तो एक आपके जो गार्डनिंग का लेवल है वो अलग ही लेवल पर चला जाता है। और आज की इस वीडियो में आपसे मैं बात करने वाला हूँ कि आप अपने कलेक्शन में water lilies को कैसे ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जान लें कि water lilies क्या होता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि लोग जो है water lily और कमल में थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि water lily कौन सी है और कमल कौन सा है। मैं थोड़ा सा डिफरेंस क्लियर कर देता हूँ। water lily के जो पत्ते होते हैं वो बीच से कटे होते हैं, होते हैं राउंड शेप में ही है, लेकिन वो बीच से कटे हुए होते हैं। आपको ये जो पार्ट दिखेगा ये water lily में आपको जरूर दिखेगा। जितनी भी water lilies होती हैं सब में आपको पत्ते कटे हुए जरूर दिखेंगे, जबकि कमल में ऐसा नहीं होता है। कमल के पत्ते पूरी तरह से गोल होते हैं। दूसरा जो अंतर होता है कमल में और water lily में वो ये होता है कि कमल के पत्तों पर पानी रुकता नहीं है, जबकि water lily के पत्तों पर बड़े आराम से पानी रुक जाता है। ये तो हो गया water lily और कमल में अंतर। अब water lily भी दो तरह की होती है, एक होती है हार्डी, एक होती है ट्रॉपिकल्स। तो अगर आप ऐसे क्लाइमेट में हैं जहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है तो वहाँ के लिए आप ट्रॉपिकल्स उगा सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसे क्लाइमेट में हैं जहाँ पे सर्दियाँ बहुत ज़्यादा पड़ती है वहाँ पे आप Hardy water lilies को उगाएं। मेरे पास दोनों ही water lilies हैं। जो Tropical Water lily होती है वो सर्दियों में डॉर्मेंसी में चली जाती है। जैसे मेरा वो वाला टब जो है अभी वो डॉर्मेंट पीरियड से जस्ट बाहर आया हुआ है, उसमें पत्तियां डेवलप होना शुरू हो गई हैं। तो लेकिन ये सर्दियों में पूरा पूरा टब खाली हो गया था, जबकि अगर ये हार्डी वाले होते, जैसे कि मेरा ये वाला टब है, ये वाला टब पूरी सर्दियों में भी इसमें आपको पत्ते देखने को मिल जाएंगे। कुछ water lilies में खुशबू भी बहुत ज़्यादा होती है, जैसे इस वाली water lily में और ये वाली water lily, दोनों ही water lilies में खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। water lily के प्लांट को ग्रो करने में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो आती है कि मच्छरों वाली, कि आपके टब में मच्छर पैदा होते हैं। इसके लिए मैंने अपने सभी के सभी टबों में जो है आ, मॉली फिश आती है, मॉली फिश डाल दी है। मॉली फिश की ब्लैक वाली वैरायटी, थोड़ा सा मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा है कि अगर आप ब्लैक वाली वैरायटी को अपने टब में डालते हैं तो वो थोड़ा सा हार्डी होती है, वो सर्दियों में बड़े आराम से सर्वाइव कर जाती हैं। और मॉली फिश की खास बात क्या होती है, ये अंडे ना दे करके ये सीधा बच्चे देते हैं। तो अगर आप अपने पॉट में कुछ मॉली फिश ला के छोड़ देते हैं कुछ पेयर, तो एक टाइम के बाद आपके पूरे पॉट में जो है मॉली फिश के बच्चे और मॉली फिश अच्छे से हो जाती हैं। और जब भी कोई भी मच्छर उसमें अपने लार्वों को देगा तो वो सारे के सारे मच्छर के लार्वों को खा जाएंगी। शायद कुछ लोगों का सवाल आ जाए कि ये ग्रीन ग्रीन सा ऊपर कवर क्या है, तो इसे अजोला बोलते हैं या फिर मस्क्यूटो फर्न भी बोलते हैं। और ये बहुत ही तेज़ी से प्रोपोगेट होने वाला प्लांट है और बहुत ही हाईली न्यूट्रिएंट्स होते हैं इसमें, बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन, बहुत ही ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं इसमें। तो ये प्लांट मेनली जो यूज किया जाता है वो कैटल्स के लिए यूज किया जाता है, यानी कि गाय, भैंस या फिर मुर्गियों को हरे चारे के लिए यूज किया जाता है। बहुत ही ज़्यादा हाईली न्यूट्रिएंट्स होने के कारण और बहुत ही तेज़ी से प्रोपोगेट होने के कारण लोग इसको जो है हरे चारे के रूप में यूज़ करते हैं। जितना आप इनको इस तरह से निकालते जाएंगे उतनी ही तेज़ी से ये प्रोपोगेट भी होते जाते हैं। तो इसके बारे में कभी मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल अभी बात करते हैं water lily पे। बात करें अगर water lily के प्रोपेगेशन की, तो प्रोपेगेट इनको आप तीन तरह से कर सकते हैं। पहला होता है इनके ट्यूबर्स या फिर राइजोम के थ्रू। कुछ water lilies में ट्यूबर्स होते हैं, जैसे कि मेरी ये वाली water lily और ये वाली water lily और उधर जो water lily है इसमें जो है ट्यूबर्स होते हैं। बाकी ये water lily और ये वाली water lily, ये दोनों मेरे राइजोम्स के थ्रू ग्रो हुए हैं। तो इनके राइजोम्स या फिर ट्यूबर्स जो भी आपको मिल सकें ईजिली, उनके थ्रू आप ग्रो कर सकते हैं। दूसरा होता है इनको सीड्स के थ्रू ग्रो करना। water lilies में सीड्स भी होते हैं, अगर इनके आप इनका पॉलिनेशन सक्सेसफुल हो जाता है तो इनमें सीड्स भी डेवलप होते हैं, तो आप इनको सीड्स के थ्रू भी प्रोपागेट कर सकते हैं। कुछ water lily के सीड्स जो है वो खाए भी जाते हैं। घरों में यूज होने वाला मखाने का दाना जो है water lily के ही सीड को रोस्ट करके बनाया जाता है। water lilies को प्रोपेगेट करने की जो तीसरी विधि होती है वो होती है इनकी पत्तियों से ग्रो करने की, जो कि सभी water lily में नहीं होती। कुछ water lilies वीवी पोरस होती है, जैसे कि मेरी टीना वाली वैरायटी वीवी पोरस है। इनमें होता क्या है कि जो ये कॉर्नर होता है यहाँ से नए प्लांटलेट्स डेवलप होते हैं और एक बार जब हमारा पत्ता जो है वो सूख के खराब हो जाता है और ये पत्ता जब सड़ के नीचे बैठेगा तो ये जो पार्ट है ये नया प्लांट हमारा डेवलप कर लेगा और उसके बाद फिर आप इनको यहाँ से निकाल करके मनचाही लोकेशन पे शिफ्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको water lily ग्रो करने के लिए करना क्या है कि आपको ट्यूबर या सीड्स अरेंज करने हैं। अपने क्लाइमेट के हिसाब से आप हार्डी या ट्रॉपिकल चूज कर सकते हैं। मैंने जो परचेज़ किया है मोस्टली वो फेसबुक से परचेज़ किया हुआ है। तो अभी फेसबुक पे तमाम ऐसे ग्रुप्स हैं जहाँ पे ट्यूबर्स या सीड्स मिल जाया करते हैं। मेनली आप ट्यूबर्स ही ग्रो करें जो ज़्यादा अच्छा है, ट्यूबर्स या राइजोम जो भी आपको ईजिली मिल सके। और अगर बात करें पॉटिंग मीडिया की, तो पॉटिंग मीडिया के रूप में मैं सिर्फ और सिर्फ पॉन्ड की जो मिट्टी होती है वो लेता हूँ और कभी कभार थोड़ा सा इसमें कंपोस्ट भी मिक्स करता हूँ, अच्छे से डिकम्पोज हुआ हो। और इसके अलावा जो मछलियों का वेस्ट मटेरियल होता है जो वो भी हमारे प्लांट को जो है एज अ फर्टिलाइज़र ही मिलता है। तो एक तरह से हमारी मछलियाँ जो होती हैं वो पॉन्ड को साफ भी करती हैं, उसके साथ ही साथ हमारे प्लांट को फर्टिलाइज़र भी प्रोवाइड कराती हैं। तो मुझे इसमें अलग से किसी फर्टिलाइज़र को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सिर्फ पॉटिंग मीडिया बनाते वक्त ही मैं पॉन्ड की मिट्टी के साथ थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ऐड करता हूँ। वैसे भी पॉन्ड की मिट्टी बहुत ही हाईली न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसमें, क्योंकि पॉन्ड की मिट्टी में तमाम कचड़े गल करके डिकम्पोज होकर के उस मिट्टी में मिले हुए होते हैं। अगर आपको पॉन्ड की मिट्टी नहीं मिल पाती तो अपने यहाँ के आप गार्डन सॉइल को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको उसके ऊपर एक सैंड की कवर करनी पड़ेगी। होता क्या है कि जो पॉन्ड की मिट्टी होती है थोड़ा सा वेट में ज़्यादा होती है, वो जल्दी से नीचे बैठ जाती है, हमारे पॉन्ड को, हमारे पॉट को गंदा नहीं करती, जबकि जो हमारी गार्डन सॉइल होती है वो हमारे पॉट को गंदा बहुत करती है। इसीलिए आप कोशिश करें कि अगर आपको पॉन्ड की मिट्टी मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो आप थोड़े से सैंड, थोड़े से ग्रेवल्स को ऊपर से कवर कर देंगे तो जो पॉन्ड की मिट्टी है, पॉट की मिट्टी है, वो पानी में घुल करके बहेगी नहीं।
अगर आप इनको बड़े पॉन्ड में उगाते हैं तो अलग बात है, बाकी अगर आप इनको छोटे छोटे पॉट्स में उगाते हैं तब आप इनको पॉट के अंदर एक छोटा सा पॉट ले लें, उसके अंदर लगाएं इसको, तो उससे होता क्या है कि जो आपको साफ करने में भी काफ़ी आसान रहता है और गंदगी भी नहीं फैलती है। water lily के टब में मच्छरों के साथ साथ एक प्रॉब्लम और बहुत ज़्यादा होती है, वो होती है काई उगने की और गंदगी होने की। तो आपको करना ये है कि एक बार आप जब भी इसमें आप पानी भरें, हफ्ते दस दिन के अंदर जब भी आप इसमें पानी भरें तो पानी थोड़ा सा वाटर फ्लो हो जाने दें, ओवरफ्लो हो जाने दें। उसके बाद क्या होता है, गंदगी जो होती है वो ऊपर बह करके निकल जाती है। बहुत ही आसान तरीका होता है इनको साफ करने का। बात करें अगर इनकी लोकेशन कैसी रखनी है तो आप इनको ऐसी जगह पे लोकेट करें जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट इनको लगभग दो से तीन घंटे की मिल जाए, क्योंकि अगर गर्मियों में बहुत देर तक सनलाइट मिलेगी तो हमारा जो पॉन्ड है वो गर्म हो जाएगा, हमारा जो पॉट है वो गर्म हो जाएगा। लेकिन डायरेक्ट सनलाइट इनको कम से कम दो से तीन घंटे की तो मिलनी ही चाहिए, क्योंकि अगर आप इनको डायरेक्ट सनलाइट नहीं देंगे तो ये अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएंगे। क्योंकि जब ये अपने नेचुरल हैबिटेट में होते हैं, मतलब कि जब तालाबों में उगते हैं ये, तो वहाँ पे इनको फुल डे सनलाइट मिलता है। आप टेंशन मत लें कि आपका पानी बहुत ज़्यादा दो तीन घंटे में गर्म हो जाएगा, गर्म नहीं होता, हल्का फुल्का गर्म होता है, तो वो उतना ज़्यादा नुकसान नहीं करता है। और बाकी ये जो पत्ते होते हैं, इनके पत्ते सनलाइट को रोक करके पानी को गर्म जल्दी होने नहीं देते हैं। स्टार्टिंग फेज में दिक्कत आती है, जब पत्ते का नंबर कम होता है तब आपको थोड़ी सी दिक्कत होती है, तब आप इनको थोड़ा सा सेडी लोकेशन दे दें जहाँ पे एक ही दो घंटे की सनलाइट आती हो। लेकिन जैसे ही इनके एक बार पत्ते बढ़ जाएंगे तब इनको धूप से उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती नहीं है। जो water lily ट्रॉपिकल होती है वो सर्दियों में सूख जाती है, तो आप चाहें तो उनको इसी पॉट में रहने दें, या फिर आप चाहें तो जो अंदर वाला पॉट है उसको बाहर निकाल करके इंडोर कहीं पर रख दें। जैसे ही आपको गर्मियाँ शुरू होती हैं फिर से आप जो है फरवरी मार्च के महीने में फिर से आप टब में पानी भरें और फिर से उसमें रख करके रख दें, तो कुछ दिनों के बाद वो अपने आप ही ग्रो हो जाएगा। तो I hope friends आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप भी अपने गार्डन में water lilies को ऐड करें और अपने गार्डन की खूबसूरती में चार चांद लगा दें। तो अगर आपके कोई सवाल रह जाते हैं, कोई सुझाव रहता है, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ है। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.